हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। Nawab Malik से जुड़ी Bombay High Court Nagpur bench से एक ब्रेकिंग न्यूज आई है, एक बड़ी खबर आई है। और बड़ी खबर यह है दोस्तों कि Bombay High Court Nagpur bench से Nawab Malik को एक गहरा झटका लगा है। दोस्तों बात क्या है मैं आपको बहुत ही ब्रीफली बताता हूं। दरअसल समीर वानखेड़े के एक रिलेटिव संजय जी ने एक कंप्लेन फाइल किया था schedule caste and schedule tribe prevention of atrocities act 1989 के अंतर्गत। इसमें उन्होंने एलिगेशन लगाया था कि Nawab Malik समीर वानखेड़े के फैमिली को टारगेट कर रहे हैं, क्योंकि समीर वानखेड़े ने Nawab Malik के सन इन लॉ को गिरफ्तार किया था, इसीलिए वो समीर वानखेड़े के फैमिली को टारगेट कर रहे हैं और कमेंट्स पास कर रहे हैं, डिफेमेटरी वो रिमार्क्स दे रहे हैं। तो इसी पर उन्होंने कंप्लेन लिखाया था। अब दोस्तों Nawab Malik ने Bombay High Court में एक अर्जी डाली थी, एक पिटिशन डाला था कि इस कंप्लेन को क्वैश कर दिया जाए, रद्द कर दिया जाए। तो इसी पर सुनवाई हुई थी और Bombay High Court के नागपुर बेंच ने इसे रद्द करने से मना कर दिया है। यानी कि जो कंप्लेन फाइल किया था समीर वानखेड़े के रिलेटिव ने under schedule caste and schedule tribe prevention of atrocities act 1989, उस कंप्लेन को कैंसिल करने से मना कर दिया है Bombay High Court ने और कहा है कि इस स्टेज पे अभी उस कंप्लेंट को रद्द नहीं किया जा सकता, उसे क्वाश नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों ये एक बहुत बड़ा झटका है Nawab Malik के लिए। दोस्तों Nawab Malik ने एक और गुहार लगाई थी Bombay High Court से कि पर्सनल अटेंडेंस से उनको रिलीफ दिया जाए, उनको राहत दिया जाए। तो इस बात को Bombay High Court ने माना है, कहा है कि आपको पर्सनली प्रेजेंट नहीं होना है कोर्ट में, यानी कि उनके लॉयर भी आकर उनको रिप्रेजेंट कर सकते हैं कोर्ट में, पर्सनल अटेंडेंस की जरूरत नहीं है। तो इस बात को Bombay High Court ने माना है, लेकिन Nawab Malik के इस अर्जी को कि कंप्लेन को रद्द कर दिया जाए, इसको Bombay High Court ने नहीं माना है और ये माना जा रहा है एक बड़ा एक झटका है Nawab Malik के लिए। दोस्तों आप बने रहिएगा मेरे चैनल से, जैसे जैसे और इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जरूर दूंगा। मिलता हूं अगले वीडियो में, बाय बाय।